ये बात है छोटे से गाँव जयपुर की और एक छोटे से परिवार शर्मा परिवार की। पति और पत्नी एक साथ बैठे होते हैं और फिर पत्नी अपने पति से कहती है,
अजी न जाने ये हमारी गरीबी कब खत्म होगी। चलिए छोड़िए, वैसे मैंने खाना बना दिया है, आप खा के खेत चले जाइए, आप पहले से ही बहुत लेट हो गए हैं।
अरे भाग्यवान, मैं इतना मेहनत कर ही रहा हूँ, खेतों में दिन रात काम कर रहा हूँ और देखना जल्दी ही हम भी बहुत अमीर हो जाएँगे।
अपने पत्नी को इतना बात समझाकर वो खेत की तरफ़ चला जाता है और फिर वो अपने खेतों में अच्छे से काम करने लगता है। इधर दूसरे तरफ़ सोहन की पत्नी अच्छा सा खाना बना रही होती है और वो खाना बना के खा के और फिर उसका इंतज़ार करने लगती है।
न जाने ये कहाँ रह गए, मैं इनका तभी से इंतज़ार कर रही हूँ, अब तक तो यह घर भी नहीं लौटे हैं।
इतना बात बोल के वो बिस्तर पे बैठ जाती है और फिर उसका इंतज़ार करने लगती है। सोहन अपने खेतों में काम करके घर आ जाता है और फिर वो दोनों खाना खा के सो जाते हैं। अगले दिन सुबह होते ही सोहन अपने खेतों की तरफ़ निकल जाता है। रोज की तरह वह अपने खेतों में काम करने लगता है। वो दिन रात काम करके वापस घर आके खाना खा के फिर सो जाता। उसकी ज़िंदगी ऐसे ही कटती रहती थी। एक दिन की बात है, उसके पीछे एक डरावनी सी चुड़ैल लग जाती है। फिर वो चुड़ैल कहती है,
हे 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 अब मैं इसको नहीं छोड़ूँगी, इसका खून पी के ही रहूँगी। जिस खेतों में मैं सालों से रह रही हूँ, वह इस खेतों को जोत बो रहा है। हे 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 इसकी हिम्मत तो देखो, अब ये जान से जाएगा।
इतना बात कह के वो चुड़ैल उसके पीछे लग जाती है और फिर सोहन को जब महसूस होता है कि उसके पीछे कोई आ रहा है, फिर वो वापस मुड़ता है और चुड़ैल से कहता है,
अरे ओ डरावनी सी औरत, तुम कौन हो और तुम मेरा पीछा जंगल में से ही क्यों कर रही हो? मैंने तुम्हारा क्या किया है?
तुमने मेरा क्या किया है, यह पूछ रहे हो तुम? मैं जिस खेत में हज़ारों सालों से रह रही हूँ, तुम उसी खेत को जोतने लगे।
चुड़ैल बहन, मैं बहुत ही ज़्यादा गरीब हूँ। जब मुझे कोई काम नहीं मिला तो मैं उस खेत को ही जोतना चालू कर दिया। और वैसे भी वह खेत मेरे दादाजी की है, उस पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है। और चाहे कुछ भी हो जाए, मैं उस ज़मीन को नहीं छोड़ूँगा, क्योंकि अगर मैं ज़मीन छोड़ दूँगा तो अपने घर का पालन पोषण कैसे करूँगा।
इधर दूसरी तरफ ममता रोज की तरह खाना बना रही होती है और उसको इस बात का कुछ भी अंदाज़ा नहीं होता है। फिर वो रोज की तरह सोहन को आने का इंतज़ार करने लगती है। फिर सोहन कुछ ही समय में उसके पास आ जाता है और फिर ममता से कहता है,
अरे भाग्यवान, जब मैं आ रहा था तभी मुझे रास्ते में एक बहुत ही भयानक चुड़ैल मिली और वे कह रही है कि इस ज़मीन को छोड़ दो वरना जान से जाओगे। मैंने भी उससे कह दिया कि वह मेरी पुरखों की ज़मीन है, ऐसे कैसे छोड़ दूँ।
अजी मैं तो कह रही हूँ अब आप उस खेत में कभी काम से नहीं जाइएगा, वह चुड़ैल क्या पता आपके साथ कभी कुछ भी कर दे।
फिर अगले दिन सोहन ममता का जरा सा भी बात नहीं मानता है और फिर वो अपने खेतों की तरफ निकल जाता है। अभी उसे काम करते हुए थोड़ा ही समय होता है तभी उसे जोरों से प्यास लगती है और फिर वो नदी के किनारे जा रहा होता है। तभी वो चुड़ैल अचानक से सोहन के सामने आ जाती है।
मैंने तुझे मना किया था कि तू इस खेतों में दोबारा काम नहीं करना, वरना मैं तुझे जान से मार दूंगी।
देखो चुड़ैल बहन, मैं तुम्हें पहले ही बता देता हूँ, वह खेत मेरे परदादा का है और उस पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है, इसलिए मैं यह खेत नहीं छोड़ूंगा।
सोहन की इतनी बात सुन के वो चुड़ैल काफ़ी गुस्सा हो जाती है और फिर तत्काल सोहन की मृत्यु कर देती है। ये बात गांव के लोगों में आग की तरह फैल जाती है। फिर रोज की तरह ममता सोहन के घर वापस लौटने का इंतज़ार कर रही होती है और वो इंतज़ार करते करते सो जाती है। अगले दिन जैसे सुबह होता है वो सोहन को घर न पाके जंगल की तरफ चली जाती है।
ना जाने मेरे पति कहाँ चले गए हैं। अब तो लगता है मुझे बाबा जी के ही पास जाना पड़ेगा, वही कुछ करेंगे, वही मेरे पति का पता लगाएंगे।
इतना बात बोल के वो पंडित जी के पास चली जाती है और फिर पंडित बाबा से कहती है,
बाबा जी मेरे पति कल रात से ही घर नहीं आए हैं। वह बता रहे थे कि एक बहुत ही बुरी चुड़ैल उनके पीछे पड़ी है, मुझे लगता है उसी ने कुछ किया है।
अलख निरंजन, अलख निरंजन, बेटा तुम अभी मेरे साथ चलो, तुम्हारे पति के साथ बहुत ही बड़ी दुर्घटना हुई है।
और इतना बात बोल के वो बाबा ममता को जंगल ले जाते हैं।
अलख निरंजन, अलख निरंजन, यह वही जगह है ममता जहाँ उस चुड़ैल ने तुम्हारे पति की हत्या की थी।
बाबा जी ये आप क्या कह रहे हैं, अब मैं इस दुनिया में कैसे रहूंगी, मैं भी यह दुनिया छोड़ के चली जाऊंगी।
अरे ओ चुड़ैल, तू वही है ना जिसने सोहन की हत्या की है?
हाँ मैंने ही मारा है, बता तू क्या कर लेगा और तू यहाँ पे क्यों आया है रे?
अरे ओ चुड़ैल, तू चुपचाप से सोहन को जिंदा कर दे, वरना मैं तुझे यहीं जला के भस्म कर दूंगा।
अरे ओ अघोरी, तुझे लगता है तू ऐसा कर सकता है तो करके दिखा, मैं नहीं डरती हूँ तेरे से।
पंडित बाबा उसके पैरों में आग लगा देते हैं और वो चिल्लाते हुए कहती है,
हाँ, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मैं अभी सोहन को ज़िंदा करती हूँ, पर मुझे भस्म नहीं करो, छोड़ दो मुझे। ज्ञानी बाबा मुझे माफ़ कर दे, मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई, ये रहा आपका सोहन।
चुड़ैल के इतना बात बोलते ही वहाँ पर सोहन सबके सामने आ जाता है और फिर ज्ञानी बाबा चुड़ैल से कहते हैं,
अरे ओ दुष्ट चुड़ैल, अब तू चुपचाप से यहाँ से चली जा और सोहन की खेत में दोबारा नज़र मत आना, वरना मैं तुझे जला के भस्म कर दूँगा।
ठीक है ज्ञानी बाबा, आप जैसा बोले मैं वैसा ही करूँगी। मैं अब से सोहन को कभी भी परेशान नहीं करूँगी।
और फिर वो तीनों अपने घर की तरफ़ आ जाते हैं।
देखा जी, मैं आपसे कह रही थी आप खेत ना जाओ, पर आपने मेरी बात ना मानी और आपके साथ यह सब हो गया।